नमस्कार, मैं कृष्णा सोनी मेरी चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं काचरी का अचार। ये राजस्थान में आती है और ये राजस्थान में बनाई जाती है, बहुत ही टेस्टी लगती है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। इसके लिए यहाँ मैंने 500 ग्राम काचरी ली है। ये कड़क कड़क काचरी लेनी है हमें, बिल्कुल भी सॉफ्ट काचरी नहीं लेनी है। इसे अच्छे से मैंने धोकर साफ कर लिया। साफ करने के बाद आप इसका पूरी तरह पानी सुखा दीजिए, पानी रहने से अचार ख़राब हो जाता है। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से सुखा लिया है। अब मैं इन्हें काट लूँगी। तो यहाँ काटने के लिए मैंने यहाँ एक बर्तन ले लिया है। हम इसके आगे से डंठल हटा देंगे। इस तरह डंठल हटा दीजिए और इसे इस तरह चार भागों में कट कर लीजिए। अगर काचरी छोटी है तो दो भागों में कट कर लीजिए और अगर काचरी बड़ी है तो आप चार भागों में कट कर लीजिए। इस तरह से चार भागों में कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा अगर बीज है तो उसे भी इस तरह हटा दीजिए। जो काचरी से बाहर आ रहे हैं बीज उसे हटा दीजिए। काचरी का अचार बनाते समय केवल आप इस बात का ध्यान रखिए कि पानी के संपर्क में ना आए, यानी काचरी को अच्छे से धोकर सुखा लीजिए। कोई भी बिल्कुल सॉफ्ट काचरी मत लीजिए, कड़क कड़क काचरी लीजिए। तो ये देखिए मैंने सारी कचरी काट कर तैयार कर ली है। अब हम देख लेते हैं इसके लिए मसाले। मसालों में यहाँ मैंने सौंफ ली है चार छोट चार छोटे चम्मच, एक छोटी चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच सौंठ की कतली, एक छोटी चम्मच कलौंजी, एक छोटी चम्मच दाना मेथी। इन सब मसालों को हमें दरदरा पीस कर तैयार करना है। इसके लिए यहाँ मैंने एक जार लिया है, इसके अंदर हम डाल देंगे सबसे पहले दाना मेथी, सौंफ, सूट की कतली और कलौंजी। इन सबको डालकर हम इसे दरदरा पीस लेते हैं। इसे बारीक बिल्कुल नहीं करना है, बिल्कुल दरदरा पीसना है। तो हम जब तक इसे दरदरा पीस कर तैयार करते हैं, हम देख लेते हैं हमारे अचार के लिए तेल। तो अचार के लिए हमने लिया है 250 ग्राम सरसों का तेल। अचार हमेशा सरसों के तेल में बनाइए। जब तक हम मसाले दरदरे पीस कर रेडी करेंगे, हम तेल गरम करने रख देते हैं। तो यहाँ गैस पे मैंने एक कढ़ाई रख दी है, इसके अंदर मैं ये तेल डाल दूँगी और गैस ऑन कर दूँगी ताकि हमारा तेल गर्म हो जाए और हम मसाले पीस कर रेडी कर लें।
तो ये देखिए हमने मसाले दरदरे पीस कर तैयार कर लिया है। और जो मसाले हमें पीसने थे मैंने वही मसाले बताए हैं। इसके बाद यहाँ मैंने डेढ़ चम्मच नमक लिया है। नमक आप स्वाद अनुसार लीजिए। यहाँ डेढ़ छोटी चम्मच मैंने नमक लिया है। डेढ़ छोटी चम्मच मैंने यहाँ लाल मिर्च पाउडर लिया है। आधी छोटी चम्मच से ज़्यादा मैंने यहाँ हल्दी पाउडर लिया है। एक चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है और एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच मैंने यहाँ जीरा लिया है। तो चलिए हम हमारा तेल चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा तेल गरम हो रहा है। हमें तेल को अच्छे से धुआंधार गरम करना है। तो इसमें से धुआँ निकलने लग गई है। अब हमें इसे ज़्यादा गर्म नहीं करना है, केवल थोड़ा सा और गर्म करना है। हम इसके अंदर थोड़ा सा जीरा डाल कर देखते हैं। ये देखिए बिल्कुल डालते ही ऊपर उठ कर आ गया। ये देखिए अच्छा गर्म हो चुका है, अच्छा धुआंधार। तो मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे ठंडा होने देती हूँ। तो ये देखिए तेल थोड़ा ठंडा हो चुका है, तो मैं इसके अंदर जीरा डाल दूँगी। अब यहाँ थोड़ा सा मैं इसके अंदर हींग डाल देती हूँ। इसमें हींग का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ मैंने इसके अंदर थोड़ा सा हींग डाल दिया। अब हम तेल को थोड़ा और ठंडा होने देंगे, क्योंकि अचार हमें ठंडे तेल के अंदर बनाना है। तो ये देखिए मैंने गैस से नीचे उतार लिया है तेल को। अब मैं इसे चेक कर लेती हूँ ये ठंडा हुआ है या नहीं। तो इसके अंदर मैं एक काचरी इस तरह डाल के देखती हूँ। ये देखिए काचरी बिल्कुल भी इसके अंदर फ्राई नहीं हो रही है, ये एकदम ठंडा हो चुका है। तो मैं सारी काचरियाँ इसके अंदर डाल दूँगी और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसके अंदर मसाले डाल देंगे। तो मसालों में मैं यहाँ सबसे पहले डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। अब मैं इसके अंदर डालूँगी गरम मसाला। अब मैं इसके अंदर नमक डालती हूँ और जो हमने दरदरा पीसकर मसाला लिया था वो मसाला डाल देती हूँ। इन सबको हम अच्छे से मिला देते हैं। अगर आपको लगे कि नमक मिर्ची कम है तो आप इसे टेस्ट करने के बाद और डाल दीजिए।
तो ये देखिए हमारा बहुत ही अच्छा कचरी का अचार यानी काचरी का अचार बनकर तैयार हो चुका है। कई जगह इसे कचरी भी बोलते हैं और राजस्थान में इसे काचरी बोलते हैं। इसे अच्छे से हम तेल में डिप कर लेंगे और जब ये पूरी तरह ठंडा हो जाएगा, यानी हम एक दिन के बाद या दो दिन के बाद इसे जार में डाल लेंगे। आप काचरी का अचार बनाते समय कुछ बातों का ध्यान रखिए। हमारी काचरी गीली नहीं होनी चाहिए, काचरी अंदर से ख़राब नहीं होनी चाहिए, कोई भी काचरी सॉफ्ट नहीं होनी चाहिए। और जब आप इसे जार में डालो तो आप जार को अच्छे से साफ़ कर लीजिए, वो भी गीला नहीं होना चाहिए। और जब हम काचरी का अचार जार के अंदर डाल दें तो उसके ऊपर तेल तैरता हुआ रहना चाहिए ताकि हमारा अचार ख़राब ना हो। तो, तो कुछ बातों का अगर आप ध्यान रखोगे तो आपका काचरी का अचार बहुत अच्छा बनेगा, बहुत दिनों तक चलेगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए। नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। Thank you.